वेल्कम टू कॉफी विचेर गुरू दोस्तों तो चलिए शुरू करते हैं सवाल जवाब का सिलसिला हमारे पास सबसे पहला सवाल आए मनमोन मारवाजी का A to Z एक हजार शेहर है 37 रुपर 45 पैसे में उसके बाद एटलांटा, BF Utility, BHEL, Canline Fine उसके बाद JK Lakshmi Cement और LIC, मनमोन मारवाजी को मेरी सलाह ऐसी है कि A to Z ये शेहर हमेशा विवाद में रहा है, बड़ा Controversial रहा है क्योंकि जब कोई बड़ा ब्रोकर शेहर को लेता है तो एक लोगों का एक ऐसा मानना हो जाता है कि अगर उस बड़े ब्रोकर नहीं लिया है तो ये शेहर बड़ा चलेगा लेकिन दोस्तों अगर आप इसकी बैलन्शीट को देखें, खासकर मनमोन जी अगर आप इसकी बैलन्शीट को देखें, तो Power Transmission Equipments में कंपनी का सेल है, 634 crores for the year 2017 और माइनस 80 crores है उसकी बैलन्शीट, और मैं आपको बता दूँ कि कई लोग पेपर में भी ऐसे आर्टिकल्स लिखते हैं, कई लोगों को क्रिडिसाइज करते हैं और बोलते हैं कि इन्होंने ऐसा पैसा किया और ऐसा इतना बड़ा बिजनेस किया लेकिन बैलन्शीटिन को रीड नहीं करनी आती है जरूरी नहीं कि हमेशा आप figures को माइनस लिखे, अगर आप उसको bracket में भी लिखते हैं तो bracket also means कि yes, companies जो net profit है, वो loss में है, वहाँ loss है, profit नहीं है लेकिन ये बहुत कम लोग समझते हैं कि जब bracket में होता है तो उसका क्या मतलब होता है लेकिन एक चीज़ बता दूँ कि जब ये ऐसा होता है तो इसमें movement जरूर आएगी और positive zone में ही जाएगा आने वाले समय में लेकिन मेरी अपनी personal right to avoid BF utility में भी आप इसको avoid करिए, BHL yes, जब भी भारत Electricals, भारत है भी Electricals one of the monopoly companies हैं अब तो बहुत सारी companies supercritical boilers में आ गई हैं, turbines में आ गई हैं पट one of the best companies as far as capital goods is concerned तो BHL को आप hold करके रखें, can line 5 को आप इसको जो आपके पास 1500 है 165-20 के बाव से इसको भी hold करें, JK Lakshmi को भी hold करें best company in the semen sector और LIC को भी दूसरा सवाल है, जीवन जी का 61 साल के संगरूर मजाब में रहते हैं वो कहते हैं कि उनके पास PTC Finance, Jindal, Saur, Rolta, Reliance Capital, Max Finance और इसके long term prospects इसको क्या लगते हैं यहाँ पे जीवन जी एक बड़े पुराने विलन होते थे, जीवन नांक से बोलते थे बैन जी, तो वो जो उनका जो डायलॉग था और जो स्टाइल था, वो बड़ा amazing स्टाइल था आज आपने मेरे दिल को छूली आपने नाम को जीवन बता के तो यहाँ पे PTC Finance को होल्ड करके रखिए, जिन्दल सौ को होल्ड करके रखिए, रोल्टा फ्रम डे IT सेक्टा इसको एवड करिए, रोलाइंस कैपिटल को एवड करिए, मैक्स फाइनस को भी आवड कर सकते हैं, तो यह आपके प्रॉस्पेक्स है, आपके जो शेयर्स आपन चाते हैं, तो यहाँ पे सासाव अगर आपने खरीदा नहीं है, तो तुरंट खरीदिए, और अगर खरीद कर रखा है, और पैसे की ज़रूद ने तो इसको बेचना नहीं है, इसको आपने होल्ड करके रखना है, आने वाले समय में आप इसका प्राइस 200 के आसपास लेखे चौता सवाल महबूब अली शेख जी हैं, 33 साल के मुंबई से, वो कहते हैं कि वो ही इस होल्डिंग इंडिया बुल्स हाउजिंग फैनेंस, मनापुरम, ICICI, ICICI प्रोडेंशल, DHFL, तो इसमें क्या करें, तो यहाँ पे मैं कहूंगा, इंडिया बुल्स हाउजिंग फैनें आपको यह रहेगी कि प्राइविट बैंकिंग में ICICI is very good, तो इसको hold कर सकते हैं, लेकिन अडिशन मनी अगर आप बैंकिंग सेक्टर में अगर लगाना चाहते हैं, तो my first choice would be South India Bank, the current market price जो उसका कुछ 2830 रुबे के आसपास जो वो डोल रहा है, पांचवा सवाल हमारा साइस साल के, he wants to invest in GNFC, दोस्तों, as far as GNFC and GSFC is concerned, both the companies, joint stock companies, गुजरात की, both the companies are fantastic companies, लेकिन आप मेरी personal rhyme मांगेंगे, तो मैं हमेशा कहूंगा, कि GNFC की जगे GSFC को पहले prefer करे, GSFC में जो S आता है, alphabet, गुजरात state fertilizer, गुजरात नरवना दी, second choice of course would be GNFC, चलिए दूसरे शेर पे चल तो राजेदर कुमार जी है, मदर प्रदेश से, वो कहते क्या करें, यहां पे बिल्कुल clear concept, avoid this share, आठवा सवाल हमारा देसाई जी, अंदेरी मेरे रहते हैं, वो कहते हैं कि I have Ashok Leland, 1300 shares है, 76, purchased 2 years ago, और अब उसकी price 120 है, क्या मैं book profit करूँ, और वो कहते हैं कि मुझे पैसे की जरूत नहीं है, और जब आप देख रहे हैं, और जब coffee with share guru भी आपको यह बोड़ रहे हैं कि आने वाले समय में, आइसका बाव कम से कम 200 रुपए हो जाएगा, तो इसको hold करके रखें, second query उनकी बड़ी अच्छी है, वो कहते हैं कि interest rates नीचे जा रहे हैं, तो should I remove my capital from fixed deposit and invest in mutual fund of stocks, बड़ा चा सवाल है दोस्तों, लेकिन हर investor को कहता हूं कि interest rates कम हो रहे हैं, लेकिन आने वाले समय में economy को boost करने के लिए incentive देना बड़ा जरूरी है, तो मैं समझता हूं कि fixed deposit के ओपर, present government will bring the interest rates at 9% and even the lending rate should also come to 9%, ये मेरा ऐसा मानना है, लेकिन ये हो सकता है and this has to happen and this will happen, तो यहाँ बे मैं कहूंगा कि जो fixed deposit का पैसा है वो बिलकुल आप ना निकाले और total पैसा जो आप invest करते हैं stock market में should not be more than 20% irrespective whether it is equity market or it is mutual fund, तो that of course you got to be very careful of, नाइन question है वो कहते हैं I want to buy tourism finances को बिलकुल avoid करिये, संदीब सावरकर जी का 33 साल के हैं, दस्वा सवाल है, गायकव ना चाहता हूं तांबे सर आपकी रायज जाननी है, डी मार्ट से लेकर उनका ये सवाल है, दोस्तों as far as इसका जो listing है, इसमें ये मान के चलिए कि लिस्ट बड़ा high price पे हुआ, appreciation हुआ, लोगों को IPO में जोन्हों ने apply किया, उनको बड़ा अच्छा profit मिला, लेकिन प्लीज आपकी प्रचेस प्राइस आपने नहीं बताई है, 350 का आपने रेट जो कोट किया है, तो यहाँ पे मैं कहूंगा कि इस शेर को भी आप एवाइड करें, चलिए चलते हैं, बारवे सवाल के उपर और यह कहते हैं कि BBTC इनोंने खरीदा है, future consumer खरीदा है, TNPL खरीदा है, तो यहाँ पर बड़ा interesting चीज है, दिनेश बारोड जी मुंबई से बारोड साथ, 48 साल के आप, BBTC means Bombay Burma Trading Company, इसके उपर road circuit लगता है, 100-100 रुपए से यह शे के उपर, कि आप इसको 100-100 रुपी कि इसकी रोज की appreciation हो रही है, बिल्कुल नहीं, यहाँ पे बिल्कुल stay away from the stock, और जिनको यह profit मिल रहा है, profit book कर लीजिए, पता नहीं कब गर जाए, तो यहाँ पे future consumer, yes, किशोर बियानी, is the name for retailing business in India, I salute this man किशोर बियानी, future consumers, yes, जिनके प बाकी का जो बचा हुआ piece होता है, उसको हम बगास कहते हैं, बगास में से आप newsprint बनाते हैं, newsprint basically आपके paper के paper छपता आपका, उसको newsprint बोलते है, normal paper नहीं होता है, तो इसमें ऐसी क्या high technology है बगास में, और उसको आपने newsprint में convert कर दिया, तो newsprint हमारा import भी होता है, तो यहाँ पे भी इसको आप avoid करें, और यहाँ पे जैसे आप देगा hold or sell, तो बारोट जी पहले sell करिए, चलिए चलते हैं तीसरे सवाल के उपर संदीब जी कोसी कलान में, क्या बात है, संदीब जी जब कोसी कलान की बात आती है, तो मुझे याद है, 1980 के दशक में, IOC refinery डालना चाता आता असौटी में, आप तो जानते हैं, दुनिया नहीं जानेगी क्योंकि आप कोसी कलान पलवल और उसके पहले आता असौटी तो वहाँ पे refinery लगाना चाहते थे, और सबसे बड़ी बात बड़ी इंट्रेस्टिंग क्योंकि आगे जाके तो ताजमल आता आगरा में, उस इनके पास RBL बैंक है, तो इसको होड करके रखिये, DHFL को एवोइड करिये, ICICI Prudential, दोस्तों, ICICI, ये आने वाले समय में, इस सम्थिंग लाइक ब्लाक गोल्ड फॉर यू, तो इसको होड करके रखिये, इस सम्थिंग लाइक गोल्ड माइन, बिकॉस इंशुन सेक्टर मे इस इस बना फर्स कंपरी इस तो गेट लिस्टेट, फैटल बैंक को भी होड करके रखिये, बहुत अच्छा शहर है आपका, सागर देशपांडी, शागर देशपांडी, कल्यांड में रहते हैं 32 साल के, वो कहते हैं कि दिवाली मोरट ट्रेडिंग पे उपर वो कुछ खरी ये, एक क्वेशन लेने के बाद आपको वो टिप बताता हूँ, गुरु मंतर बताता हूँ, लास्ट सवाल, मेगा अगरवाज जी का, दिल्ली में रहती हैं, द्वार का, क्या बात है, बिल्कुल एरपोर्ट के पास, 32 साल की हैं, प्लीज एडवाइज में आन दे बिलो शे सब्सक्राइज में रहती हैं, इसको आप होल्ड करके रखिए, तो चलिए गुरु, यहाँ पे जो गुरु मंतर है, यह है मंडाना रिठेल, फैशन, इसका प्राइस होगा कुछ 130-140 रुपए का, लेकिन आप कहेंगे, कि शेर गुरु ने ये, ये शेर कैसे इडवाइज की दोस्तों, इस कंपनी का कुछ टायप हुआ है, तो यहाँ दुनिया उनकी बड़ी फैन है, तो यहाँ पे क्योंकि उनका जो ब्रैंड है, बिंग यूमन, इस सब्धिक वरी सक्सेस्फुल, तो यहाँ पे इसको लॉंग टर्म के हिसाब से इसको होल्ड करके रखिए, इस इ पेस के पोटफोलियो को स्ट्रॉंग बनाने के लिए किप वाचिंग कॉफी वर शेयर गुरू